अगर दोस्तों आप ये Jio Phone यूज़र हो तो मैं आपको इसके बेस्ट रिचार्ज बताता हूँ कि आपको इसमें कौन सा रिचार्ज करवाना चाहिए और इसके कौन-कौन से रिचार्ज प्लान हैं जो 2015 में चल रहे हैं, बदलाव हुए हैं। तो इस वीडियो में आपको मैं इस मोबाइल के Jio Phone के रिचार्ज आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो को मिस मत करना, एंड तक देखना।
तो दोस्तों देखो Jio Phone के लिए जो सबसे छोटा रिचार्ज है वो है सेवेंटी फाइव रुपये का। इसमें आपको तेईस दिन की वैलिडिटी मिल जाती है और आपको सौ एम बी पर पर डे मिलेगा, प्लस आपको दो सौ एम बी एक्स्ट्रा और मिल जाएगा। इसमें जियो सिनेमा और जियो टीवी की सब्सक्रिप्शन फ्री रहेगा। इसके बाद Jio Phone के लिए जो सेकंड रिचार्ज आता है वो आता है इक्यानवे रुपये का। इसमें आपको अट्ठाईस दिन की वैलिडिटी मिल जाएगी और इसमें सौ जी बी सौ M B data per day मिलेगा, प्लस दो सौ एम बी प्लस मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये Jio Phone के लिए रिचार्ज अच्छा है, वैलिडिटी ऑफर है, एक एक महीने के लिए कम से कम फ्री हो जाओगे आप। इसके बाद हम बात करते हैं एक सौ पच्चीस रुपये के रिचार्ज की। इसमें आपको तेईस दिन की वैलिडिटी मिलेगी, प्लस पाँच सौ एम बी आपको पर डे मिलेगा। जियो टी वी जियो सिनेमा की फैसिलिटी आपको फ्री मिलने वाली है। इसके बाद हम Jio Phone का जो एक सौ बावन रुपये का रिचार्ज इसकी बात करते हैं, इसमें आपको अट्ठाईस दिन की वैलिडिटी मिलती है, पाँच सौ M B data per day मिलता है, प्लस प्लस आपको जियो टी वी जियो सिनेमा की फैसिलिटी आपको इसमें मिल जाएगी। इसके बाद हम वन एट्टी सिक्स रुपये के रिचार्ज की प्लान की बात करें तो इसमें आपको अट्ठाईस दिन की वैलिडिटी मिल जाएगी, एक G B data per day मिलेगा। मतलब Jio Phone में आप एक जी बी डेटा प्राप्त करना चाहते हो तो ये वन एट्टी सिक्स रुपये का रिचार्ज आपके लिए बेस्ट रहेगा। इसके बाद हम बात करते हैं दो सौ तेईस रुपये की, इसमें आपको अट्ठाईस दिन की वैलिडिटी मिलेगी, बट इसमें आपको दो G B data per day मिलेगा, plus Jio T V Jio cinema की सब्सक्रिप्शन आपको फ्री मिल जाएगा। फिर इसके बाद हम बात करते हैं Jio Phone के लिए एक साल के रिचार्ज प्लान की, तो ये है आठ सौ पंचानवे रुपये का। इसमें आपको तीन सौ छत्तीस दिन की वैलिडिटी मिल जाएगी, प्लस आपको दो G B data per day मिलेगा, बस अट्ठाईस दिन ही मिलेगा। बाकी आपको कॉलिंग की इनकमिंग आउटगोइंग कॉल की फैसिलिटी तीन सौ छत्तीस दिन के लिए मिलने वाली है, प्लस आपको इसमें जियो सिनेमा और जियो टीवी की फैसिलिटी सब्सक्रिप्शन फ्री मिलने वाला है, वो मिलेगा आपको तीन सौ पैंसठ दिन के लिए। बट आपको जो डेटा मिलेगा अट्ठाईस दिन ही मिलेगा, दो दो जी बी डेटा, फिर इसके बाद आपको नहीं मिलेगा, फिर इसके इसके लिए आपको अगल से डेटा प्लान एक्टिवेट करवाना पड़ेगा। तो ये थे, थे दोस्तों Jio Phone के बेस्ट रिचार्ज सात प्लान हैं Jio Phone के, तो वो हमने आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन कर दिए हैं।
I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इस वीडियो में बताई गई जानकारी भी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और आप हमारे टेक्निकल थॉट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं यहीं पर समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट किसी इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों, जय हिंद।